हेलो नमस्कार दोस्तों, और आप लोगों का इस YouTube channel only success में बहुत बहुत स्वागत है। जैसे आपको पता है, कल हम लोगों ने जिस ट्रिक के साथ एक शेड्यूल्स पढ़े थे, आज हम लोग उसी ट्रिक के साथ आज हम लोग vitamins पढ़ने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे vitamins, उसके बाद में हम लोग डिस्कस करेंगे पूरा वीडियो के एंड में एक ट्रिक जो कि आपको इस vitamins को हमेशा हमेशा के लिए याद रखवाने वाली है। तो आप लोग जितने भी हमारे नए दोस्त हैं, जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, और अगर आपको थोड़ा सा भी लगता है आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा या थोड़ा सा भी फ़ायदा हुआ है तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करिए, जिससे कि हम लोग नए नए फैक्ट्स के साथ, नए टॉपिक के साथ शॉर्टकट्स और नए नए टॉपिक आपको दे सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले मैं बता दूं, पहले हम लोग सारे vitamins डिस्कस करेंगे। डिस्कस करने के बाद में पूरा वीडियो के एंड में हम लोग एक ट्रिक डिस्कस करेंगे। ट्रिक में जो होगा कि आपके जो भी vitamins हैं, आपको वन लाइन में ही आपको हमेशा हमेशा के लिए सारे vitamins याद होने वाले हैं। तो बिल्कुल जुड़े रहिए, एंड तक देखिए। पहले विटामिन समझते हैं, उनसे होने वाली डिजीज़ समझते हैं, फिर एंड में एक ट्रिक समझते हैं, जिससे कि आपको ना कोई किताब ना कोई नोट्स कुछ नहीं पढ़ने की ज़रूरत है। बस एक बार एक टॉपिक ख़त्म। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग बिना देर के हुए। और यहाँ पे देखिए हम लोग vitamins पढ़ते हैं। पहले मैं बता दूं vitamins होते कितने तरह के हैं। vitamin A होता है, vitamin B होता है, vitamin C होता है, vitamin D होता है, vitamin K होता है, vitamin E होता है। ये सारे vitamins होते हैं। अब इसके अलावा जो विटामिन वी होता है वो विटामिन B1 से लेके B12 तक vitamins होते हैं। अब इसके बाद में हम लोग डिस्कस करते हैं एक एक करके सारे vitamins। Vitamin A, vitamin A का केमिकल नाम होता है रेटिनॉल। आप लोग ध्यान से पढ़िए, क्योंकि जो इनके नाम है आपको इन्हीं ट्रिक से इनके केमिकल नाम भी याद हो जाएंगे और आपको कुछ नहीं करना है, क्योंकि हमेशा एग्जाम्स में, चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम हो, एसएससी हो, बैंकिंग हो, पीसीएस हो, यूपीएससी हो, मैच the following में या कभी इंडिविजुअल फैक्ट के तौर पे आपसे हमेशा पूछ लेता है vitamin A का केमिकल नाम क्या है, तो आपको पता होना चाहिए रेटिनॉल। विटामिन B1 का केमिकल नाम क्या है, आपको पता होना चाहिए थायमीन। तो ये आपको पता होना चाहिए। तो लेकिन देखिए, याद करने की टेंशन बिल्कुल छोड़ दीजिए, बस आप यहाँ समझ लीजिए कि किसका किसका क्या है नाम। इसके बाद में जो मैं ट्रिक बताऊंगा आपको, वैसे भी जितने भी केमिकल नाम हैं ए से लेके ई तक आपको पूरा का पूरा रटने वाला है, तो बिल्कुल भूल जाइए, ठीक है। तो बस आप यहाँ समझ लीजिए। देखिए, vitamin A का रेटिनॉल केमिकल नाम होता है। अब इससे vitamin A की DIFECIENCY से कौन कौन सी बीमारियां होती है? नाइट ब्लाइंडनेस, जिसको रतौंधी भी बोलते हैं, आपका जैसे आप जैसे आपका विज़न कमज़ोर हो जाता है, ड्राइनेस ऑफ स्किन, आप देखते हैं कि ड्राई सर्दियां जब भी आती हैं तो आप मॉइस्चर कम हो जाता है आपकी स्किन में, तो ये vitamin A की कमी से ही होता है। तो नाइट ब्लाइंडनेस क्या होता है? रतौंधी हो जाती है। जैसे अब जैसे आप डॉक्टर पास जाएंगे या आपका विज़न कमज़ोर हो जाता है तो बोला जाता है आप क्या खाइए, लीफी वेजिटेबल खाइए, पत्तेदार सब्जियां वो खाइए, फल खाइए, आप मतलब ऐसी चीज़ें खाइए जिससे आपको एनर्जी मिले और आप आँखों की रोशनी के लिए आपको फ़ायदा हो। तो बेसिकली VITAMIN A हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो VITAMIN A का केमिकल नाम क्या है? तो रेटिनॉल। अगला पढ़ते हैं vitamin B one. B one इसका केमिकल नाम होता है थायमिन। इसको रोग होती है बेरी बेरी। तो थायमिन पूछा जाएगा तो आपको थायमिन ही पूछा जाएगा। अच्छा, विटामिन बी होता है जो बी वन से लेके बी ट्वेल्व तक होता है। यहाँ मैंने सारे सीक्वेंस में डिस्कस इसलिए नहीं किया क्योंकि एग्जाम में सारे नहीं पूछता है, जितना एग्जाम में पूछता है वो आपका सारा यहाँ कवर है, तो आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिए, ठीक है। तो विटामिन बी वन का नाम थायमिन, इससे होने वाली बीमारी बेरी बेरी। विटामिन B2 का राइबोफ्लेविन, क्रैकिंग ऑफ स्किन। अच्छा, देखते हूँ जैसे किसी किसी की स्किन जैसे पैर में, पैर के फट जाते हैं पैर, या कभी आपको हाथ में लगता है कुछ रैशेस हो गए हैं, तो विटामिन B2 की कमी से होता है वो। तो अब आगे से कभी ऐसा आपको दिखे आसपास तो आप समझ जाइए विटामिन B2 की कमी से ही क्रैकिंग ऑफ स्किन आपकी हो रही है। इसका केमिकल नाम होता है riboflavin. Vitamin B three, vitamin B three का केमिकल नाम क्या है? नाइसिन। इसका होने वाली, इसकी कमी से होने वाली बीमारी का नाम क्या है? पेलाग्रा। पेलाग्रा आप लोग जो भी हिंदी मीडियम से भी हैं या इंग्लिश मीडियम से, इसको पेलाग्रा ही बोलेंगे। तो आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइए, तो इंग्लिश मीडियम का है तो अब इसको हम लोग के तो काम का है नहीं, तो बिल्कुल भी आप निश्चिंत रहिए। इसका नाम हिंदी में भी नियासिन ही आएगा, यहाँ राइबोफ्लेविन ही हिंदी में आएगा, थायमिन हिंदी में ही आएगा, इसमें बिल्कुल भी हिंदी में इसका कोई दूसरा नाम नहीं है। तो इसीलिए मैंने इसको बाइलिंगुअल में लिखना नहीं ज़रूरी समझा, मुझे लगता है मैं बता दूंगा तो ये सबके लिए सफिशिएंट हो जाएगा। Vitamin B five, vitamin B four भी होता है पर वो ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं है, तो आप लोग निश्चिंत रहें, उसको छोड़ दें। विटामिन बी फाइव होता है, इसका केमिकल नाम होता है पेंटोथेनिक एसिड, ठीक है। तो ये आपको याद होना चाहिए। पेंटोथेनिक एसिड किसका नाम है? विटामिन बी फाइव का। अब इसमें इसकी कमी से होने वाली बीमारी कौन सी होती है? Premature greying of hairs. आजकल के स्टूडेंट्स में आपने देखा होगा जितने लोग पढ़ाई करते रहते हैं या उन सब आ, हमारे दोस्तों में ना थोड़ा सा ये कॉमन प्रॉब्लम हो जाती है कि मतलब जो बाल सफ़ेद हो जाते हैं, कभी सिर के कभी दाढ़ी के, तो इस तरह का प्रीमेच्योर ग्रेइंग ऑफ ईयर्स। देखिए एक एज के बाद, मतलब जब आप 35 क्रॉस करते हैं तो ये तो एक नेचुरली, पहले तो होता था लोग 40 से ऊपर हो जाते तो उनके बाल सफ़ेद ही नहीं होते थे, लेकिन अभी क्या है कि एक नेचुरली देखें, क्योंकि हमारा खान पान थोड़ा सा उतना अच्छा नहीं है, हम लोग उतना पॉल्यूटेड एनवायरनमेंट में रहते हैं, तो ये क्या होता है कि हमारा जो बॉडी में जो हार्मोनल डिसऑर्डर हो जाता है, हमारे pre mature greying of hairs होते हैं, तो <clears throat> वो ज़्यादातर होने लग जाते हैं। तो किसकी कमी से होते हैं? पेंटोथेनिक एसिड की कमी से। तो अगर हम लोग ऐसा खाना खाएं जिसमें विटामिन बी फाइव अगर भरपूर मात्रा में है तो हो सकता है कुछ हद तक कंट्रोल हो जाएगा। अब पूरी तरह से बंद तो नहीं होगा, बट ये है क्योंकि हम लोग फिर खान पान के साथ साथ हम लोग एक बहुत ही अच्छे एनवायरनमेंट में रहना चाहिए, तो वो पॉसिबल नहीं है। आजकल इतना पॉल्यूशन है, हमारे खाने में इतना फर्टिलाइज़र मिला रहता है, इतनी मिलावट रहती है, तो पॉसिबल नहीं है। बट ये है कोशिश करनी चाहिए कि कम से कम हम लोग जो सप्लीमेंट्स हैं वो लेके बॉडी को हेल्दी रखें। तो विटामिन बी फाइव की कमी से होता है प्रीमेच्योर ग्रेइंग ऑफ हेयर्स, यानी कि बालों में जो सफ़ेदी आती है। तो आप लोग हमेशा भी याद रखिए, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, पेंटोथेनिक एसिड। अगला है विटामिन बी सिक्स। इसका केमिकल नाम है पायरिडॉक्सिन, हिंदी में भी इसको पायरिडॉक्सिन ही बोलते हैं। इसकी कमी से हो जाता है एनीमिया। बेसिकली जो ये एनीमिया का मतलब होता है जो ब्लड में हीमोग्लोबिन कम हो जाता है। वैसे अगर एक नॉर्मली जो हीमोग्लोबिन होता है वो टेन प्लस बहुत अच्छा माना जाता है। अब टेन से कम थोड़ा सा आप एनीमिक होने लग जाते हैं, ठीक है। तो वैसे तो ये चाहे मेल हो या फीमेल हो, सभी में ये बहुत मतलब माना जाता है, पर फीमेल्स में ये एनीमिक होने वाली जो बीमारी रहती है तो ये बहुत ही कॉमनली पाई जाती है। तो इस ये बेसिकली पाई जाती है विटामिन बी सिक्स की कमी से। पायरिडॉक्सिन इसका केमिकल नाम है। होने वाली बीमारी इसमें एनीमिया है, और भी बीमारियां होती हैं तरह तरह की, पर मेजर एनीमिया ही होती है। Vitamin B seven, B seven का केमिकल नाम biotin है। इसमें बेसिकली ये इसमें कई सारे मिक्सचर होता है, इसमें ऐसी कोई ये मेजर बीमारी नहीं है, इसलिए मैंने इसको नहीं डाला यहाँ पे biotin में। तो इसका बस ये जान लीजिए biotin, बट ऐसा नहीं है कि यहाँ ये नहीं डाला है तो विटामिन बी सेवन जो है इसको इम्पॉर्टेंट नहीं है, ये इम्पॉर्टेंट है। बी सेवन पूछ लेते हैं, biotin किसका केमिकल नाम है, तो आपको पता होना चाहिए कि विटामिन बी सेवन का नाम biotin है। अगला विटामिन है विटामिन बी ट्वेल्व, इसका केमिकल नाम है कोबालामिन। ये पता होना चाहिए, हिंदी में भी इसे कोबालामिन ही बोलते हैं। इसमें भी होने वाली इसकी DIFECIENCY से बीमारी का नाम है पर्नीशियस एनीमिया, ये आपको पता होना चाहिए। कभी आपसे पूछ लेते हैं पर्नीशियस एनीमिया या एनीमिया, वैसे तो इतना बहुत ही प्रिसाइज नहीं पूछते हैं बी सिक्स और बी ट्वेल्व में, लेकिन आपको पता केमिकल नाम जरूर पूछ लेते हैं कि मैच द फॉलोइंग में B one B two B three ऐसे पूछ लेंगे, तो उसमें मैच द फॉलोइंग में सामने आपको दे देंगे कि biotin, थायमिन ये किसका केमिकल नाम है, तो आपको पता होना चाहिए। और बीमारी में तो मैच द फॉलोइंग नहीं पूछते हैं, लेकिन इंडिविजुअली आपको पता होना चाहिए कि पर्नीशियस एनीमिया किसके कमी से होता है, तो विटामिन बी ट्वेल्व। तो विटामिन बी जो है इसमें इतने ही इंपॉर्टेंट थे, तो ये मैंने यहाँ पे दे दिया। इसके अलावा आप परेशान बिल्कुल मत होइए, ये आपका हैंडी नोट्स है, तो इसके अलावा आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है।
इसके बाद अगला विटामिन आता है vitamin B, sorry vitamin C. इसका केमिकल नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। इसमें इसकी कमी से होने वाली जो बीमारियां हैं, स्कर्वी, ब्लीडिंग गम्स। अच्छा, अब इसमें देखते हूँ किसी किसी के मसूड़ों में से थोड़ा सा ब्लड आने लग जाता है, ठीक है, उसमें दांतों से संबंधित जो बीमारियां होती हैं तो ये विटामिन सी की कमी से ही ये बीमारी होती है। अब आप देखते होंगे जैसे आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो बोलेंगे विटामिन, आप खट्टे फल खाइए, नींबू खाइए, लेमन हो गया, ठीक है, ऑरेंज हो गया, जित ठीक आंवला हो गया, तो जितने भी खट्टे फल होते हैं वो हमारे देते हैं विटामिन सी की कमी को पूरा करते हैं। तो विटामिन बी जो विटामिन सी की कमी को, सॉरी, वो एक्चुअली विटामिन बी इतना ज़्यादा हो गया है कि सी की जगह बी ही आ रहा है, तो आप लोग याद रखिए, थोड़ा सा अगर मिस प्रोनाउंसिएशन हो जाता है तो आप लोग थोड़ा सा बस थोड़ा सा अलर्ट होकर सुनिए। विटामिन बी, विटामिन सी का केमिकल नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। इसकी कमी से होने वाली बीमारियां स्कर्वी है, ब्लीडिंग गम्स हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। और याद बिल्कुल भूल जाइए, आखिरी में मैं ऐसी ट्रिक बताऊंगा, आखिरी तक देखिए, जिससे कि आपको पूरे एक एक करके सारे विटामिन्स याद हो जाएंगे, बिल्कुल टिप ऑफ the tongue हो जाएंगे, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। VITAMIN D, इसका केमिकल नाम क्या है? कैल-, कैल्सीफेरॉल। इसमें होने, इसकी कमी से होने वाली बीमारियां क्या हैं? Rickets, bone disease. जैसे आपको पता होगा कि पहली बात तो VITAMIN D जो होता है, VITAMIN D ऐसा माना जाता है कि ये एक ऐसा हार्मोन होता है कि इस जो सारे vitamins होते हैं उनको एब्जॉर्ब करने में VITAMIN D की एक बहुत ही अहम भूमिका रहती है, इंपॉर्टेंट रोल रहता है। तो इसमें जो हड्डियों में जो कोई भी बीमारी होती है तो VITAMIN D की कमी से ही हड्डियों की बीमारी पाई जाती है। इसका केमिकल नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल। अगला आता है VITAMIN E की तरफ। VITAMIN E का केमिकल नाम क्या है? टोकोफेरॉल। अब इसमें जो भी इसकी कमी से होने वाली बीमारियां जो होती हैं VITAMIN E की, पहली बात तो VITAMIN E जो होता है ये बालों के लिए, स्किन के लिए, ये तो होता ही होता है। बट यहाँ पे मैंने ये तो मुझे लगता है आपको पता ही होगा कि हेयर्स विटामिन आप देखते होंगे कि केराटिन हो गया, VITAMIN E लोग बालों में यूज़ करते हैं, स्किन के लिए यूज़ करते हैं, तो वो तो एक है ही। इसके अलावा जो एग्ज़ाम्स में पूछने वाली बात है, interfere, interferes with reproduction and causes abortions and menstrual irregularities. तो ये VITAMIN E जो है हमारे रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम होता है वहाँ पे थोड़ा सा इरेगुलरिटीज़ या डिफॉर्मिटी कॉज करने में इसकी मेन भूमिका रहती है VITAMIN E की। जैसे इसमें क्या होता है कि मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ होती है, जो फीमेल्स में ये कॉमनली पाया जाता है इरेगुलरिटी, तो उस VITAMIN E की कमी से ही पाया जाता है। अब मतलब एबॉर्शंस की प्रॉब्लम आ जाती है फीमेल्स में, तो VITAMIN E की कहीं ना कहीं ये कमी देखी जाती है, उसकी वजह से ये होता है। तो इसका केमिकल नाम है टोकोफेरॉल। अब आखिरी विटामिन है VITAMIN K. इसका केमिकल नाम है फाइलोक्विनोन।
इसमें बेसिकली आप देखते होंगे कि जब आपको आ, कोई चोट लग जाती है, चोट में ब्लड आने लग जाता है, फिर थोड़ी देर के बाद में ब्लड आना बंद हो जाता है, वहाँ पे ब्लड जमना शुरू हो जाता है, उसको बोलते हैं क्लॉटिंग। तो VITAMIN E की कमी से जब आपकी बॉडी में VITAMIN K कम है, सॉरी वो ई नहीं है, के है, अगर के कम है तो आपका ब्लड क्लॉटिंग में प्रॉब्लम क्रिएट होना शुरू हो जाएगा। तो अगर VITAMIN K होना चाहिए आपकी बॉडी में, अगर के, अब जैसे अब चोट लग जाती है, VITAMIN K की कमी हो गई तो पता चला आपका ब्लड क्लॉट ही नहीं हो रहा है या बहुत ज़्यादा देर से क्लॉट हो रहा है, तो क्या होगा कि बहुत ज़्यादा ब्लड फ्लो शुरू हो जाएगा होना। ज़्यादा ब्लड फ्लो से क्या होगा कि आपको कोई और बीमारी हो सकती है, आप मर भी सकते हैं। तो VITAMIN K जो होता है, इसका केमिकल नाम फाइलोक्विनोन है। इसकी कमी से होने वाली जो बीमारी होती है कि डिलेड क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। तो चलिए दोस्तों, ये हो गया हमारे सारे vitamins. अब एक एक करके ये हम, हम लोगों ने पढ़ा ए से लेके ई, ई तक के सारे vitamins. अब बारी आती है, हम लोग डिस्कस करेंगे एक ट्रिक को जिससे सारे के सारे vitamins हमारे टिप ऑफ the tongue होने वाले हैं। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस एक तीन वर्ड का एक लाइन है, उसको आप बस याद कर लीजिए। इसके बाद में आपका सारे vitamins आपके टिप ऑफ द टंग हो गए। लाइन क्या है? मैजिकल ट्रिक हमारी है रथ एक टॉफ़ी। एक रथ है, वो एक टॉफ़ी है। रथ क्या है? एक टॉफ़ी है। बस यही है हमारा फॉर्मूला, मैजिकल ट्रिक, जिससे हम लोग सारे vitamins के केमिकल नाम टिप ऑफ द टंग हो जाएंगे। रथ एक क्या है? एक टॉफ़ी है। बस इसको तीन बार बोलेंगे याद हो जाएगा। रथ एक टॉफ़ी है, हिंदी में भी वही लिख दिया मैंने, रथ एक टॉफ़ी। अब इसका हर वर्ड का मैंने यहाँ पे इसको एक्सप्लेन भी कर दिया। आर ए से रेटिनॉल होता है VITAMIN A, टी एस से थायमीन होता है VITAMIN B, रथ VITAMIN A VITAMIN B. एक, एक से एस्कॉर्बिक एसिड और कैल्सीफेरॉल, VITAMIN C और VITAMIN D. एक का मतलब हो गया एक एस्कॉर्बिक एसिड और कैल्सीफेरॉल, एक क, एक क, ए क, ठीक है। Vitamin C, ascorbic acid, calciferol, एक का मतलब दो हो गया, सी और डी। अब अगला आते हैं रथ एक टॉफ़ी। टॉफ़ी का हो गया टॉ, टॉ से टॉकीफेरॉल, फी फाइलोक्विनॉन। याद हो गया रथ एक टॉफ़ी। अब इसको एक बार और देख लेते हैं। रथ vitamin A vitamin B, R A से रेटिनॉल, टी एस से थायमीन, एक से एस्कॉर्बिक एसिड और कैल्सीफेरॉल, VITAMIN C और VITAMIN D, टॉफ़ी, टॉ से टोकोफेरॉल, फी से फाइलोक्विनॉन, ठीक है, रत एक टॉफ़ी। तो मुझे लगता है आपको सारे vitamin tip of the tongue हो गए होंगे। और दोस्तों <clears throat> इसका जो भी पीडीएफ है मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा या टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, आप लोग वहाँ से बिल्कुल फ्री है, आपको कुछ एक भी पैसा नहीं देना, बस आप लोग पढ़ते रहिए। एक एक ट्रिक करके हम लोग फिर से डिस्कस करेंगे। टेलीग्राम ग्रुप से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और बिल्कुल अब आपको मुझे लगता है कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और आपको थोड़ा सा भी लगा है कि आपको थोड़ा सा भी फ़ायदा हो रहा है इस वीडियो से, तो आप लोग प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। कल हम लोग फिर से एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, नए शॉर्टकट के साथ मिलेंगे। अगर इन केस आपको लगता है कि किसी टॉपिक पे आपको कोई शॉर्टकट की ज़रूरत है तो आप लोग ज़रूर हमें बताइए, हम लोग उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो चलिए, thanks for watching, thanks for giving love. चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे। Thank you so much.